बिहार के बेगुसराय में अपराध्यों की तावर तोड फाइरिंग की घटना के बाद अब दूसरी घटना भी हो गई बता दे आपको कि रविवार की दे रात बेखौफ अपराध्यों ने हाजिपूर शहर में तावर तोड गोलिया चलाई बीच सरक पर फाइरिंग करने के बाद अपराध्यी आराम से निकल गए उसके बाद पहुची पुलिस ने खाली खोखा तलाशा गोलिया चलाते वे अपराध्यी राजिंदर चौक की और भाग निकले वहीं इस घटना के बाद लोगों में दहशत फैल गया है हालाकि गनीमत ये है कि अपराध्यों ने किसी आदमी को निशाना बनाने के बज़ाए हवाई फाइरिंग की लहाजा किसी की हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है वहीं अस्थाने लोगों ने बताया है कि बाइक सवार अपराधी रविवार की देजात पासवान चौक की तरफ से शहर में घुसे पासवान चौक से आगे मड़ई रोड में एक ही बाइक पर सवार अपराधियों ने ताबर तोड गोलिया चलाई फाइरिंग की आवाज सुन आसपास के इलाके में दहशत फैल गई वहीं आपको बता दें कि शहर के बीच हतियार लहरा कर फाइरिंग करते अपराधियों के बारे में पुलिस को कोई भनक नहीं मिली बाद में जब अस्थानी लोगों ने पुलिस को खबर किया तो वह मौके पर पहुंची पुलिस उस रास्ते में भी गई जिससे अपराधी भागे थी लेकिन उनका कोई भी सुराग नहीं मिल पाया वही नगर्थाना पुलिस ने बताया कि पुरे शहर को सील कर दिया गया है साथी सगन चेकिंग भी की जा रही है और फिर आये नवाँ और खूंखा आगे में इलुको मिला कर दूबराई गी है किसी को निशाना बनाया गया जासा ही रेंडम फाइडिंग किया है अब इसका अभी जाच चल रहा है अब देखा जा रहा है CCTV केमरा देखा जा रहा है कौन था कौन नहीं था इसका जाच किया जा रहा है जिनकों फाइडिंग करते हुए राजंदर चक की औरी चल चल गया और साइडिल पर कितने लोग शागा है किदर से आने से इदर उपासमान चोग कि उच्छा रहा है कितने राउंद फाइडिंग करने के बाद यहां पर किस तरीकी की महल कुछ नहीं पर कि शोरगुल हुआ लोग आया यहां देखता कि यह थना भी आया है नगर थना से पुलिस क्या बोलिये तो हम सुचने ले अपर का नाम जा हुआ यहां वेवेक कमाचावान झाल